नमस्कार दोस्तों मैं कृष्णा कांत आप लोग का बहुत बहुत स्वाधत करता हूँ आपके अपने चैनल पर दोस्तों पिछले कुछ वीडियो की तरफ मेरा जो अवाज का टोन होगा थोरा सा लो होगा लो होगा क्योंकि मैं अभी दूसरे जगह पे आया हूँ मैं अपने लोक्स में करना उसका भी कुछ उपाय किया जाएगा अच्छे से अब बाकि जैसा कि पिछली वीडियो में मैं आपको बताया था कि मैं एक वीडियो और बनाऊंगा कि आपका कॉपी चेक कैसे होगा मतलब कि कॉपी चेक जैसे 12 का आप लोगों का तो हो गया तो आपका कॉ तो मैं अच्छे सब कुछ बता दूंगा जिसा कि बिहार बोड इसमार डेट भी आपको रिलीज कर दिया है कि 24 मार्च को आपका रिजल्ट आ जाएगा साम तीन बजे दोपर तीन बजे 24 मार्च को आपका रिजल्ट आ जाएगा बाकि बात करते हैं कि इस पर कॉपी कैसे च है उसके बाद जब उसका मिनमम पासिंग का कैल्टेरिया जो पूरा हो जाता है फिर टीचर्स उसका नंबर तो को काटते काटते थे मैं आपको पहले ही बताया कि एक टीचर्स है जिनसे मेरी बात होती रहती है वह इधर बेगुसराय में जाकर कॉपी को चिक कर रहे थे बे इस वार आप जानते हैं ना कोचिंग चली ना कलासे चली फिर भी आप लोग इतने महान आदमी जो एक्जाम दिये एक्जाम में बैठे और अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हो और सब येर की भाती इस वार जो है बहुत अच्छा रिजल्ट होने वाला है वो फॉर्स डिव वही फैल की है बाकि यदि सेड्य बाई सारे क्वेसंश को जीड नोगों ने टैच किय जिसे दो नंबर वाला है तो दो लाइन में पांच नंबर वाला है तो कम से कम आठ से दस लाइन में इस टाइप से कुछ भी लिखे हैं कुछ भी anything उस क्वेसंश से रिलेटेड या को स को ही दो तीन वार उतार दिये हैं तो उनको number full दिया जा रहा था हम बात करते हैं कि कैसे कैसे copy check हुआ तो physics का हम सब सब पहले बता देते कि physics आपको 70 number का होता है तो physics 70 number में 30 number 70 number का होता है 30 number का प्रेटकल होता है समझते जाना तो उसमें college बालों को बोल दिया गया है कि आप प्रेटकल में 25 नंबर दोगे 25 से 30 number के बीच में दोगे तो आपको एनिहाव 25 नंबर प्रेटकल में मिल जाएगा इधर पका 25 नंबर तो आपको हो गया 25 ऐसे फिर आपको क्या है कि ओहां पर 35 नंबर का था जो आपका subjective था वो 35 नंबर का था तो 35 नंबर में teachers को बोल दिया गया है कि आपको कम से कम minimum पर लरका को जो भी लिखा हो minimum सबसे पहले आपको 15 नंबर देना है मतब कौपी में 15 नंबर सुरू से आपको बढ़िया से फुल मार्क्स करके कर देना है 15 नंबर के बाद ही आप नंबर को काट सकते हो तो कितना हो गया 25 पंदरा चालिस उजदी आप उसमें 20 भी स्कोर करते हो तो हो गया 45 नंबर औपजेक्टिव आपका 35 नंबर दो हो तो उसमें मैं मानता हूं कि पंदरा नंबर भी आप लाते हो तो आप साठ के आसपास minimum की मैं में मिन्मम लेकर चल रहा हूं तो minimum साठ के पास आप पहुंच जाओगे समझो कैसे इतना साठ के किसमें physics में, chemistry में हो गया, Hindi English में किसी को कोई दिक्कत नहीं था, सब को full marks दिया जा रहा था, जो भी कुछ लिखे न लिखे, सब को full marks दिया जा रहा था, बाकि Hindi English हो गया, math की बात करें, तो math में objective में कुछ लड़कों ने score किया, अच्छे से किया, मतलब कि 100 objective था जिसमें 30 भी यदि आप लोग सही सही रंगी होगे तो 30 नमबर ऐसे ही objective से पास कर गयो मैत में था कि 50 नमबर का जो subjective था 50 नमबर का subjective उसको copy check करने में क्या गया है कि 20 नमबर पहले आपको देना है 20 नमबर उसमें पहले आपको दे देना है कुछ लड़का लिखा है यदि दो नमबर का question है तो सिर्फ question उता रहा है या कुछ उसके ऐसे ही लिख दिया है answer नहीं मिल रहा है बाकि process सही है उसका answer नहीं है बाकि उस ढंक से process किया जा रहा है तो यदि 5 नमबर का सवाल है और सिर्फ एंसर नहीं मिला है तो आपको चार नमबर मिल जाएगा चार नमबर आपको मिल जाएगा यदि प्रोसेस गलत है एंसर सही कैसे कैसे भी अप लिख दिये तो आपको तीन नमबर मिल जाएगा यदि दोनों भी गलत है फिर भी आप कुछ न कुछ किये हैं तो 5 नमबर वाले में आपको और हाई नमबर मिल जाएका मतलब 50% नमबर उसके बाग ये जिदे है आपका प्रोसेस भी गलती ये आपको एंसर भी गलती है फिर भी आपको और हाई नमबर दे दिया जाएगा तो ही है 50 नमबर में दो मिनमाम लगकों 측a को 20-25 नमबर मिल रहा है ऐसा तो लगके बहुत सारे लगके हैं जो 50-50 करके आ रहे हैं कौपी जिसाची करने वाले बोले बट सभी लगकों को ऐसा हिदायत दिये गया है कि आपको 20-25 नमबर देना है तो 20-25 नमबर आपको हो गया सब्जेक्टिब से 20-25 नमबर आपको हो गया किसे अब्जेक्टिब से मिल या मैस पहुंच गया पच्चास पर तो इसे टाइप से 60 पर केमेस्ट्री 60 फिजिक्स कास्मेट्री केमेस्ट्री और आप पच्चास फिजिक्स इस टाइप से आप करोगे कि कैसे लिखा जाता है मैं उन लगर को बोल रहा हूँ जो मेहनत किये अच्छे से पर है उनके लिए मैंने वो तो पास करेंगे या टॉप कर जाएंगे वो तो 400 नमबर ऐसे भी लेकर आजाएंगे ऐसानी सा 400 नमबर लेकर आजाएंगे वो जो कुछ भी नहीं पर है उनके जो मैं बता रहा था कि आप वो ऐसा हो हुआ है आप एदम बेफिक्र रहो और ये मेरा सेशन का लास्ट था 24 के बाद आप वो रिजल्ट आजाएगा तो भी हार बोड का जिसे ही रिजल्ट आता है तो आपका बीयू का फॉल्म निकल जाएगा प्तना इन्वरसिटी का फॉल्म निकल जाएगा उसकी भी तयारी करो अच्छे से करो कुछ लाइफ में बाद चाहते हो तो अच्छे कॉल च्रूट से करो तो मैं सब को आपको गाईड करता रहूंगा कि आपको कैसे करना है क्या करना सब गाइड अच्छे से करूंगा अच्छे से बताऊंगा इस इनुवर्सिटी मेड़ीशन लो जिदी अब आपको तो करना है कि आपके पास एक गॉल्डेन चांस है गुल्डेन का मतलब कि एयर फोर्स का फॉर्स का फॉर्स निकलेगा एयर फोर्स का फॉर्स मेर भर दो सबसे बरि家र में सबसे बटे ब viruses में क्या है मैझा अब सबसे जरूर की कोई प्राथमिक्ता देता है, हमारे यासपास के गाउं में सहर में जब होता है कि उसको नौकरी लग गया, तो इंटेंशन बदल जाता है उसके परती, उसको देखने का नजरिया हम लोगों लेताएंगा ही उसमें आपका देखना कि सभसे अच्छा आपका मांपस होगा और बंकी इस ट्राइप का वेडियो में पढ़ड़े तो बनाऊंगा नहीं तो आज के बास वीडियो को हम अच्छा-च्छा बनाएंगे अच्छा अच्छा बताएंगे बाकि जो ये दिनी जैसा आता है तो वो तो आपको देंगे ही देंगे तो आज के लिए तना ही जै हिंद जै भारत बंदे मातरम